Hello everyone, welcome back to my channel. जैसे कि hair fall की प्रॉब्लम, भाई ये प्रॉब्लम तो सभी के साथ है, चाहे वो टीनेजर्स हों, यंग एज के हों या उससे ज़्यादा, सभी को ये प्रॉब्लम बनी हुई है। बट इसका सोल्यूशन, जो राइट सोल्यूशन है वो नहीं मिल पाता, इससे लोग परेशान हो जाते हैं, थक जाते हैं, बट भाई hair fall नहीं रुक पाता। पर कहीं ना कहीं वहाँ हमारी गलती होती है जिसकी वजह से हमारा hair fall हो रहा होता है, या फिर हमें इसके बारे में सही तरीके से पता ही नहीं है। मैं आज अपनी इस वीडियो में आपके साथ ये इसको कंट्रोल करने का पूरा सोल्यूशन जो है वो शेयर करूँगी। आपको hair fall के लिए भी बताऊँगी भाई ये एक नेचुरल प्रोसेस है, क्यों होता है, किस हद तक हो सकता है ये, ये सारा कुछ मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी। बट उससे पहले अगर आपने मेरी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन जो है आपको मिल सके। तो चलिए अब बात करते हैं hair fall की। भाई hair fall जो है वो एक नेचुरल प्रोसेस है। Hair fall सभी का होता है। हम सोचें कि हमारा एक भी स्ट्रैंड जो है वो ना गिरे, ऐसा नहीं होता। हमारा hair fall जो होता है वो सीजनल होता है। बस hair fall की प्रॉब्लम अराइज हुई, थोड़ा सा ज़्यादा hair fall हमें लगा, हमें लगता है भाई चलो डॉक्टर से मिलाते हैं और डॉक्टर से ही पूछते हैं इसका सोल्यूशन, भाई hair fall तो रुक ही नहीं रहा, पता नहीं क्या ही हो गया हमारे उसमें। सबसे बड़ी बात तो हमारा जो आज का खान पान है वही अच्छा नहीं है, उसको हमें हेल्दी बनाना है। दूसरी बात ये है कि सीजनल hair fall जो होता है वो होना ही होता है, और दूसरा नेचुरल प्रोसेस है, इसे आप कैसे रोकोगे। जिस हद तक hair fall का होना बनता है उतना तो आपका hair fall होगा ही, लेकिन हम इस परेशानी से ना बिल्कुल ये सोचते हैं कि बस ये ख़त्म हो जाए, ऐसी परेशानी हमें ना आए। उसी hair fall को देखते हुए इमीडिएटली डॉक्टर से कंसल्ट किया जाता है, हम मेडिसिन खाना शुरू कर देते हैं और फिर एक महीने में, दो महीने में, तीन महीने में hair fall रुक जाता है। ठीक है, हम, हमें लगता है कि हमने मेडिसिन खाई, डॉक्टर ने हमें जो प्रिस्क्रिप्शन दिया या कोई सोल्यूशन दिया उसे लगाया, शायद हमारा hair fall उससे रुका है, बट ऐसा नहीं होता। हमारा hair fall according to time अपने आप ही रुक जाता है। नॉर्मल प्रोसेस में जो hair fall होना होता है वो रेगुलर भी होता है। एक्चुअली हमें इसे अच्छे से समझना है। जब हम डॉक्टर्स के पास जाके कोई मेडिसिन ले आते हैं, ज़्यादातर जो सोल्यूशन डॉक्टर्स देते हैं, रिकमेंड करते हैं, वो मिनॉक्सिडिल नाम का सोल्यूशन होता है।
वो एक ऐसी मेडिसिन है जो स्कैल्प में ब्लड सर्कुलेशन को अराइज कर देती है, लेकिन राइटली एक टाइम में हमारा जो देखो hair fall जो हो रहा होता है वो रुकता तो वही वन मंथ और टू मंथ्स में ही है, लेकिन हेयर थोड़े हमें लगता है कि ग्रो होने शुरू हो गए हैं तो शायद इस मेडिसिन की वजह से ही ये सब कुछ ठीक हुआ है। लेकिन वाकई ही मैं आपको आज एक बात बताती हूँ, जो ये एलोपैथिक सोल्यूशन है ये on the spot blood flow increase करके आपके हेयर ग्रो जरूर करेगा, बट उसके बाद इतने स्ट्रैंड्स जाएंगे आपके, इतना ज़्यादा hair fall होगा कि फिर उसे कंट्रोल करना फिर मुश्किल होगा, फिर आप दोबारा डॉक्टर के पास जाओगे। तो आप इस नेचुरल प्रोसेस को समझिए कि भाई hair fall आपका ही नहीं सबका होता है। नॉर्मल लेवल का hair fall सभी का होना होता है, लेकिन हम इसे अगर हम ये सोचें भाई hair fall होना होता है ठीक है, तो हेयर थिनिंग हो जाएगी और फिर तो इसका मतलब एक दो महीने अगर hair fall इतना ज़्यादा होता रहा तो हमारे सिर पे तो बाल ही नहीं बचेंगे, गंजे हो जाएंगे हम। ऐसा बिल्कुल नहीं है। नॉर्मल प्रोसेस के दौरान अगर आपके हेयर गिर रहे हैं, ठीक है, तो वो हेयर वापस भी आते हैं। और दूसरी बात यह है कि अगर हेयर थिनिंग इतनी ज़्यादा हो गई है कि आपकी स्कैल्प चमकने लग गई है, दिखने लग गई है, तब आपको डॉक्टर के पास जाना ही पड़ेगा, उसका सोल्यूशन आपको वो डॉक्टर बता देंगे। लेकिन जो नॉर्मल प्रोसेस के दौरान hair fall होता है उसके लिए आपको ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। हम hair fall को जिस टाइम वो हो रहा है, जब वो सीजनल है, नॉर्मल है, उसे हम अपने आप कैसे भी कंट्रोल नहीं कर सकते, लेकिन हम एक काम कर सकते हैं, हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव कर सकते हैं और अपने हेयर्स को हेल्दी बना सकते हैं, अपनी स्कैल्प को हेल्दी बना सकते हैं, जिसकी वजह से हेयर अच्छे हो जाएंगे, ग्रोथ हो जाएगी, छोटे-छोटे बाल जो हैं और आ जाएंगे, जिससे कि बालों में जो है वो थिकनेस बढ़ जाएगी। तो आपको क्या करना है, और नेचुरली जब हम वो रेमेडीज़ को अडॉप्ट करते हैं, hair fall भी एकदम से तो नहीं, लेकिन कुछ हद तक कंट्रोल हो जाता है। लेकिन नॉर्मली जितना सीजनली होना है वो होता ही है, but hair growth actually promote हो जाती है। पर कुछ लोग आलसी होते हैं, वो नहीं करते, वो ये तो सोचते हैं कि hair fall बस रुक जाए, पता नहीं कोई शैम्पू हम लगा लें, कुछ ऑयल हम लगा लें, हमारा hair fall रुक जाए। भाई किसी भी नेचुरल चीज़ को किस इम्प्लीकेट करने के बाद उसका रिजल्ट आने के लिए टाइम लगता है। जब आपने अपने हेयर की केयर ही नहीं करी, आज hair fall हो रहा है तो वो इमीडिएटली कैसे रुक जाएगा? आपको उस टाइम बीइंग में थोड़ा सा ध्यान रखने की ज़रूरत है और अपने हेयर फॉलिकल्स को इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। तो उसके लिए आपके लिए नेचुरल सॉल्यूशंस होते हैं जिन्हें आप अपनी स्कैल्प पे अप्लाई कीजिए, इम्प्लीकेट कीजिए, जिससे कि हेयर का वॉल्यूम बढ़े। जो हेयर चले गए वो आएंगे भी ज़रूर। देखिए जो मानसून का सीज़न होता है उस टाइम hair fall सभी का होना होता है, लेकिन आफ्टर सीज़न वो hair fall रुक जाता है। फिर अगर आपने उस टाइम बीइंग में अपनी स्कैल्प का ध्यान रखा है, आपने नेचुरल चीज़ों से उन्हें नरिश करा है, तो डेफिनेटली नए हेयर आ गए होंगे और वो हेयर ग्रोथ जो है इम्प्रूव हो जाएगी, तो आपको पता ही नहीं चलेगा कि hair fall हुआ भी था। क्योंकि अगर ऐसा होता कि ये वापस ही ना आते हेयर, तो फिर तो किसी के सिर पे बाल ही ना होते भाई, ठीक है। तो आप इस प्रोसेस को समझिए, टेंशन मत लीजिए कि hair fall हो रहा है तो अब रुकेगा ही नहीं। ये नेचुरली जो स्ट्रैंड्स गिरने हैं वो गिरते ही हैं, लेकिन जिस टाइम hair fall हो रहा होता है हमें ये पता होना चाहिए कि हमें करना क्या है। देखिए, एक तो आपको बहुत ज़्यादा मालिश के लिए मतलब प्रेस नहीं करना अपने हेयर्स को कि हम ऑयलिंग कर रहे हैं और बड़ी रगड़ रगड़ के कर रहे हैं जिससे कि स्ट्रैंड्स टूट जाते हैं। नेचुरली नॉर्मल तरीके से ऑयलिंग कीजिए। ज़्यादातर जब hair fall हो रहा होता है तो आप जो ऑयल स्कैल्प पे लगाओगे तो कॉटन बॉल से ही लगाइए, ताकि जो फिंगर से वो खिंच के हेयर नीचे ना गिरे। और दूसरा, हेयर वॉश के लिए ध्यान रखिए और ऑयलिंग के लिए आप ऑयल कौन सा यूज़ करिए, तो उसके मतलब बहुत अच्छी अच्छी रेमेडीज़ होती हैं, बहुत चीज़ें ऐसी हैं जो आपको आपके घर में ही मिल जाती हैं, नेचुरल होती हैं, वो आपकी हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करती हैं, ग्रोथ बढ़ाती हैं, उन चीज़ों को यूज़ कीजिए। जैसे कि आज मैं आपको एक हेयर ऑयल बताती हूँ जो कि आप यूज़ करोगे तो डेफिनेटली आपकी हेयर ग्रोथ जो है इम्प्रूव होगी, हेयर जो है वो थिक हो जाएंगे, थिनिंगनेस ख़त्म हो जाएगी और हेयर जो है बहुत हेल्दी हो जाएंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको कोकोनट ऑयल लेना है। मैं ये नहीं कह रही कि ऑर्गेनिक वर्जिन कोकोनट ऑयल ही लीजिए आप, आपके पास जो अवेलेबल है वो लीजिए। मीन्स जैसे पैराशूट का है, अगर आपके पास वो है तो आप वो ले सकते हो। और आपको दूसरा एलोवेरा प्लांट, लेकिन एलोवेरा जो आपको लेना है वो प्लांट बेस्ड ही होना चाहिए। इसके लिए ये नहीं है कि आप मार्केट वाला लो, आप अपने हेयर को इम्प्रूव करने के लिए, स्कैल्प को हेल्दी करने के लिए, हेयर का वॉल्यूम इंक्रीज करने के लिए किसी रेमेडी को यूज़ कर रहे हो, बना रहे हो, ठीक है, तो उसके लिए ओरिजिनल चीज़ ही होनी चाहिए। तो आपको ये एलोवेरा प्लांट बेस्ड ही लेना है और इनको आप अच्छे से प्लांट में से इस पत्ते को लेके धो के अच्छे से इस तरह से उसके पीसेस जो हैं वो कट कर लेने हैं, जैसे आपको इमेज में दिखाई दे रहे हैं। और आपको दूसरा कड़ी पत्ता बहुत ही अच्छा है हेयर के लिए, hair fall को भी काफ़ी हद तक रोक देता है, हेयर ग्रोथ इम्प्रूव हो जाती है, हेयर का टेक्सचर इम्प्रूव हो जाता है और हेयर फॉलिकल्स जो हैं वो इम्प्रूव हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं। और अगर प्री मैच्योर ग्रेइंग हेयर हैं, अगर आपको टाइम से पहले आपके हेयर वाइट हो गए हैं तो उनको भी ये रोकने का काम करता है और कुछ हद तक आगे हेयर जो है ग्रे नहीं होने देता, वाइट नहीं होने देता ये। तो आपको कड़ी पत्ता भी लेना है और आपको एक चीज़ लेनी है कैस्टर ऑयल। कैस्टर ऑयल मैंने लास्ट में आपको बताया है। अब मेन बात है कि आप इसका प्रोसेस समझिए कि आपने क्या करना है। जो कोकोनट ऑयल है, आपको उसको एक फ्राई पैन में बिल्कुल गर्म करने के लिए कोकोनट ऑयल को एक फ्राई पैन में डाल देना है और जैसे ये कट किए हुए पीसीज हैं एलोवेरा के, वो उसमें आपने जलाने हैं। साथ में ये कड़ी लीव्स हैं जो, इनको भी आपने जलाना है। अच्छे से ये जल जाना चाहिए। सिर्फ कोकोनट ऑयल में आपको एलोवेरा और करी लीव्स को जलाना है, ठीक है। इस बात का ध्यान रखो, जब वो अच्छे से जल जाए तो जब ये जो ये आपको ऑयल को बनाने का प्रोसेस है तो ये सारा आपने मीडियम फ्लेम पे करना है, हाई फ्लेम पे नहीं करना। और फिर जब ये बिल्कुल ब्लैकिश में, ब्राउनिश में आ जाएं, ये जो करी लीव्स हैं, इस इट मीन्स ये ऑयल बन गया, ऑयल का कलर भी चेंज हो जाएगा, तब आपने इस ऑयल को ठंडा होने के लिए रख देना है। फिर इसे किसी स्ट्रेनर की हेल्प से छान लेना है। किसी कांच के बाउल में छान लीजिए या फिर आप किसी प्लास्टिक के कंटेनर में भी रख सकते हो इसको। और अगर वो ठंडा हो गया है, फिर उसके बाद आपने कैस्टर ऑयल को मिक्स करना है उस ऑयल में। ध्यान रखना है, जो बॉइलिंग प्रोसेस है ऑयल का, वो सिर्फ कोकोनट ऑयल के साथ है। कैस्टर ऑयल उस, आपने उसको बाद में मिलाना है। जो कैस्टर ऑयल होता है वो हेयर को थिक करने में, हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करने में बहुत हेल्प करता है, हेयर रूट्स को ओपन कर देता है, जिससे कि आपका जो हेयर हैं बहुत नरिश हो जाते हैं, मतलब हेयर ग्रोथ बढ़ जाती है, थिक होने शुरू हो जाते हैं, हेयर हेल्दी हो जाते हैं, ठीक है। आपको कभी महसूस ही नहीं होगा कि हमारा hair fall भी हुआ था और हमारे हेयर चले गए, अब वापस ही नहीं आए, ऐसा कुछ नहीं है। स्कैल्प पूरी भर जाएगी आपकी हेयर से, बस आपको थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखना है। और दूसरा, आप अपने खाने का भी ध्यान रखिए। मैंने आपको पहले भी बताया है कि अगर आप हेल्दी फूड खाते हो, जो चीज़ आपके हेयर ग्रोथ को इम्प्रूव करती है, अगर उस तरह का प्रोडक्ट आप कंज्यूम करते हो तब भी हेयर ग्रोथ जो है इम्प्रूव होती है। तो मैंने उसके लिए एक बायोटिन पाउडर बनाने की रेसिपी भी आपके साथ शेयर की थी, उसका लिंक भी मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और आप उस वीडियो को भी जाके देख सकते हो। और इस ऑयल को आप वीकली टू टाइम लगाइए, मतलब आप हफ्ते में दो बार लगाइए और फिर देखिए इसका जो भी रिज़ल्ट आपको मिले वो मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिए। और अगर मेरा ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा है, नॉलेजेबल लगा है, तो ज़रूर इसको लाइक कीजिए, शेयर भी कीजिए दूसरों को, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.